हलो नीट आस्पिरेंट्स आज इस वीडियो में हम लोग कंफूशन भगाएंगे ECG का इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफी तो ECG का ऐसे भगाएंगे इस वीडियो देखने के बाद तम लोग बताओगे इस वेडी इसी जी तो ECG को इसी जी बनाने के लिए यह वीडियो सुरू से लेके अंध तक फ़लो करें तो वाट इस बिसिकली ECG ECG क्या होता है ECG हम लोग के NC8 में बता गया है ECG is the electrical activities of our heart heart के अंदर क्या होता है heart के अंदर continuously beating हम लोग को देखने को मिलता है rhythmic beating किसलिए heart beat करते है heart के अंदर जो heart का वाल होता है heart का वाल होता है उसमें myocardial wali होता है जिसके अंदर heart के cardiac muscles है strited involuntary rhythmic muscles होता है myocardial wali में heart का तो उसको जब impulse मिलता है तब यह muscle में contraction होता है और यह heart beat करते रहते हैं अभी heart beat के लिए जमेदार कौन है इसका impulse कहां से बनता है यह इसका मुण के नर्वस सिस्टम से नहीं आता है, इसका impulse बनता है हर्ट के अंदर ही, हर्ट के अंदर एक generator है जिसका नाम है is a node, cyno-atrial node इसका मुण पेस्ट मेकर भी बोलते हैं, यानि कि हाट बीड जो होता है, इसको पेस बोला जाता है यह पेस्मेकिंग करते है तो यहसे नोट जो हता है यह मिनिट में 72-72 टाइमस एवर एड़ इंवर जेनरेट कर सकता है यह इंपल्स जो हता है यह इसे नोट से आएगा अवी नोट में फिर एवी नोट से थूआउट दा कार्डियाग मसल फैल जाता है body के अलग अलग जगा में कुछ leads लगाते हैं हिनेकी electrodes लगाते हैं अभी electrodes का काम क्या होता है sabes positive fab के बीच में charge difference calculate करने का काम करते है मेशन ECG और इस दोनों इलेक्रोड के बीच में potential difference कालकुलेट करके यह ए ग्राफिकल रिप्रेजेंट एक प्रेजनेशन representation देते हैं उसको हम लोग बलते हैं electrocardiogram और इसमें इसमें जो graph formation होता है जो graph read करते हैं इसको बलता है electrocardiogram अब चलो देख लेते हैं जो electrodes है body के अंदर कहा एक फ्लेश किया जाता है और त थाउर जो electrode है आंकल में टैक किया जाता है ठीक है एक राइट रिस्ट में एक लेफ्ट रिस्ट में एक लेफ्ट एंकल में यह तीन मेजर इलेक्रोड प्लेस कर दिये अब यह तीन मेजर इलेक्रोड का फंक्शन क्या होता है यह जो वाडिक अंदर जो लॉंगिटूडिनल एक्सिस होता है left wrist में दिया जाता है negative electrode और left ankle में दिया जाता है positive electrode, sna healing अब 6 minor electrode रहता है चो की रहता है हम अन प्रीका यह चेस्ट रीजीन में Heart का activate को closely monitor करने के लिए तो उसको नाम दिया जाता है V1 toando V6 6 electrode यह region में रहता है heart, body का open heart घर kannst हाट के चार और बोडी के बाहर से हाट का एक्टिविटी इसको बहुत क्लोजली मोनिटर करता है और कौम सा प्लेन में यह ट्रांसवर्स प्लेन में जो है ट्रांसवर्स प्लेन में बोडी को अगर इस तरह से इस तरह से काटा जाए तो यह प्लेन में इलेक्टिकल अक्टिव homes are 3 से रेप्रेजंट कर रहे हैं यह graph में देख रहे कि कहीं कहीं पर सिधा लाइन गया है ज़िए पर के तरफ चलंग लगाये है कम इसीपल लगाए है तो इसका मतलब क्या होता है कैसी यह शेम इस बनता चलो हम लोग detail में देख लेते हैं ओके ओके तो अब तीन सीच ेशन को हम लोग स्टाडी करेंगे तीन सीचस vaccinated करेंगे एक कया है? यह cardiac muscle बनाया गया है इस जिसके एक साइट में positive electrode है एक जाट में negative electrode है दोनों electrode के बिछ में क्या होता है? impulse flow होगा potential difference बनता है और action potential एक electrode से दूसरे electrode के वर flow होगा ठीक है अब ये action potential या depolarization होता क्या है मैंने बोला कि cardiac muscle तभी contract करेगा जब cardiac muscle में depolarization होगा depolarization मतलब normal condition में क्या होता है normal condition में कि अंदर negativity रहता है एक अगी जैसे इसको जैसे इसको stimulus मिल जाता है यहीं कि यह से नोट जैसे ही नर्व impulse create करना start किया यह से नोट जैसे ही नर्व impulse create करना start किया तब यह सारे cell क्या होगा यह अपना polarity को change कर लेते हैं तो अंदर negative से बन जाता है positive तो positive पॉझीव पॉझीव इस तरह से यह direction से यह direction में positive charge का फ्लो होगा और बाहर क्या हो जाएगा बाहर negative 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 इस तरह से हो होगा तब यहाँ पर के तरफ चलांग देखने को मिलेगा जिसकोन लोग बोलते है पॉसेटिव डीफलेक्षंडी फ्लेक्शन मतलब सेम लाइन चल रहा है negative electrode के ओर तो action potential का direction किदेर होगा towards negative electrode तो positive it city जा रहा है किदर negative electrode के ऊसे जब नेगेटीव के ओर जाएगा positive impulse positive charge जब negative electrode के ओर जाएगा तो क्या होगा ये line नीचे के तरह एक deep लगाएगा के V एक वाली क्रियेट करेगा जिसको बला जता है negative deflection। ओड के अब तीसरा scenario study करते हैं तीसरा scenario में अब जैसे कि depolaryization हो जाता है depolaryization के बाद क्या होता है repolareization होता है याणि कि अब cell के अंदर क्या होता है से बाहर नाइधिव था, अंधर नेगेटी विटी होते रहता है बाहर पोसितिव और नेगेटिव होना स्टार्ट हो गया तो क्या होगा, negative charge will flow towards negative electrodes, अकर negative charge negative electrodes के वर flow हो रहा है, तब भी क्या होता है, तब भी यह जो graph है, यह graph उपर के तरफ ही छलांग लगाएगा, यानि कि positive deflection दिखाएगा, तो positive और negative deflection तो पता चल गया, कब होता है, अब यह जो line है, यह जो line है, जो सांतिक line है, जो की उपर काडियक मसल में, नेट डिक्रेक फ्लो जीरो होता है, नेट फ्लो नहीं हो रहा है, तब क्या होता है, तब क्या होता है, तब कोई वोल्टेज means क्रेट नहीं होगा पोटेंशियल डिफरेंस क्रेट नहीं होगा तब इसी जी कोई भी छलांग नहीं देखाएगा तो तब वह क्या करेगा एक एक स्ट्रेट लाइन जनेरेट करेगा जिसको बलाता है आईसो इलेक्टरिक लाइन ओके अब देखते हैं कि यह जो ग्राफ बना है एक नॉर्मल हेल्दी हार्ट में यह इस तरह का इसी जी ग्राफ हम लोगों को देखने को मिलता है तो इसमें पी क्यू आरेस टी क्यू बनता जकरते हैं तो इंपल्स जब यह जनेरेट करेगा नहीं के अक्षन फोटेंशियल जब यहसे नोड जनेरेट करते आँड़ का उसी चीज को इधर दिखाए गया है उके तो एपक्स के और पॉजिटीव और उसका जो उपर के तरफ है जहां से पें जिसके यहां पे इसे नोट बगए रहा रहा है उधर उसका नेगटिव इलेक्टरट है तो एसे नोट से जब एवी वी नोट के ओर तो negative से positive electrode के और यह arrow बन रहा है यहाँ कि positive charge का flow किदार हो रहा है positive electrode के और तो यहाँ पर क्या होगा यहाँ पर यहाँ पर यह यह उपर के तरफ एक चलांग लगाएगा यहाँ पर positive deflection देखने को मिलेगा जिसको हम लोग बोलते है P wave अब क्या हो अब क्या होगा अब जैसे charge पहुंच गया सारे charge पहुंच गया कि इसके पास evynote के पास evynote क्या है एक battery जैसा काम करते है पेस setter भी इसको हम लोग बोलते है यानि कि जो पेस ऐसे नोट क्रेट किया जो impulse को विजा गया evynote के पास अब ये evynote throughout the cardiac muscle इसको circulate करवाएगा पेस का setting लगाता है सिधी बात में इसलिए इसको paste setter बुला जाता है अब evynote में जैसे evynote में जैसे सारे positive charge आके पहुंच गया ये पुरी तरह से 4 और से depolarized हो गया अब depolarized जब ये पुरी तरह से complete depolarized हो गया evynote ये कुछ देर time लेते है इस charge को distribute करने से पहले तो जब वो चुप चुप बैटा हुआ था depolarized होके बैटरी का काम क्या होता है चार्ज को store करके रखना evynote भी इधर बैटरी का काम कर रहा था न तो ये भी charge को कुछ depolarized stage में एक कुछ देर के लिए रुका हुआ था तो इसलिए यहां पर क्या होगा यहां पर एक isoelectric line देखने को मिलेगा ठीक है जिस आइसव इलेक्रिक line को क्या बोलते है हम लोग कि पी आर सेग्मेंट पी आर सेग्मेंट आइस एलेक्टिक line खतम हो रहा है देखो यहां पर आप एक नीचे के तरफ डिप लगाया है और एक क्यू बनाया है अब बिसिकली यह पी जब क्रेट होता है याणि कि जब इसे नोट से इधर जब चुली एकच्वली और कल का ओरिकल का सिस्टोल हो रहा है ओरिकल का contraction या auricular depolarization यानि कि auricle उस समय नीचे के तरफ blood pump कर रहे है तो उस समय जो electrical activity है उसके वाज़े से p-wave create होगा अब क्यों प्रीप प्रीट होगा पता चल गया इसे नोट से भी नोट के और यह arrow बन रहा था अभी arrow का direction क्या था तोर्ज positive electrode इसलिए यहां पर positive deflection create होगा उसके बाद यहां पर q जहां पर form हुआ है जहां पर q फर्म हुआ है देखो यह q अब यह isoelectric line से नीचे चला गया है यहां पर negative deflection q create होगा अब यह जैसे की अब यह एभी नोट से क्या होगा एभी bundle होता है नर्विंपस को आगे लिए जाने की जिसको कमें लोग bundle ऑफ हिस बोलते है अब यह bundle ऑफ इसका दो पार्ट रहता है राइट bundle ऑफ इस और और लेफ्ट बंडल ऑव हीज। अब लेव बंडल आफिज जो हता है यह ज्ञादा स्ट्रोंगर होता है कि इसको नर्विंपल्स को पहुंचाना पड़ता है कि Hisके पास left-ventricular wall के पास और left-ventricular का वाल जो होता है right-ventricular का वाल से ठीक होता है लेकिन अ वेंट्रिक वाल में अभी तक नहीं गया है अब जो नार्विंपर्स है यानि कि positive charge का flow हो है जो dipolarization है यह left bundle of this से नीचे के तरफ अना start कर देगा ठीक है इस तरह से आगे flow होगा लेकिन इधर जो muscle है इधर जो muscles है इधर जो muscle sales है उसको उसमें contraction जो होगा उसमें contraction होगा ये direction में उसमें contraction होगा ये direction में तो from left side towards right side यहाँ पर हम लोगों को एक positive charge का flow देखने को मिलेगा क्योंकि यहाँ पर जो septum है यह दोनों हाट का left और right side को separate कर रहा है कौन कर रहा है septum कर रहा है तो यहाँ पर septal depolarization जो होता है septal depolarization के समय क्या होता है electric charge मतलब जैसे electric charge आ गया है इधर positive charge इधर का cardiac muscle को ये direction में depolarize कर रहा है में depolarize कर रहा है इसली इधर vector formation किदर होगा from left to right और यह है left यह है right positive electrode है left में negative positive electrode है left में negative electrode है right में ठीक है अब जो positive मतलब यह क्या denote कर रहा है flow of positive charge towards negative electrode flow positive charge towards negative electrode तो यहाँ पर क्या होगा यहाँ पर negative deflection होगा ना पर negative deflection होगा जिसका हम लोग बोलते हैं क्यों ओके तो negative deflection क्यों हुआ पता चला इधर systolic sorry septal septal contraction के दावरान सेप्टल contraction जो होता है तब क्या होता है तब क्या होता है सेप्टम में सेप्टम में depolarization होगा ठीक है और इसमें कौन सा अब क्या हुआ फिर अचानक क्यू से इधर ऊपर के तरफ यह चलांग लगा है बड़ा सा positive deflection देखने को मिला है अब ऐसा क्यों देखने को मिला है अब यह देखते हैं अब जैसे चार्ज आगे तरफ आ चुका है आगे तरफ आ होगा इधर वेंट्रीकल में bundle और वीज परकेंजे फाइबर के तुर वेंट्रीकल में आ चुके है अब इधर जो फ्लो आफ चार्ज होगा डिपोलराजेशन जो करेगा एक एक सेल को एक एक काडियाक मसल सेल को तो इधर यह डिरेक्शन में डिपोलराजेशन हो रहा है इधर एक वेक्टर क्रेट हो रहा है तो यह दोनों वेक्टर का combined vector किदर होना चाहिए था इसके बीच में ठीक है लेकिन ऐसा नहीं होता है क्योंकि जो left side होता है heart का, left ventricular wall ये बहुत ज़्यादा ताकत बर होता है बहुत ज़्यादा muscular होता है इसके बज़से क्या होता है इधर ये जो है इधर जो deploration ये much stronger होता है थोड़ा सा left side में होगा थोड़ा सा left side में होगा तो यह हम कि इसका और इसके बीच में जो डिट्र फर्मेशन होगा और प्वाइटीव एक्टर बहुत बड़ा पॉजिटिव डिफ्लेक्शन हम लोग को दखने को मिलता है इसका पिक में यह आर फॉर्मेशन करेगा अब देखो अब आर जैसे फॉर्मेशन को किया हुआ है यहांसे नीची के तरफ आएगा एक नेगेटिव डिफ्लेक्शन यह इस पॉइंट में क्रेट कि है तो यहां पर नेगेटिव डिफ्लेक्शन कैसे क्रियट हुआ फिर से हम लोग देखे लिए तो आप यह जो चार्जेस है अधर दी जेरी चार्जेस विटिकल्स के उपर के तरफ जा रहा है एक पूरे प्रेव का दियरेक्षन है इधर इधर लोग का डियरेक्षन है उपर के तरफ है अब आपट कर रहा है तो यह दोनों का का एक में एरो किulfेत होगा ये दोनों के बीच में इसमें पॉसिटर का फ्लोव रहा है तो पॉसीटिव तो फ्लोव रहाये टॉड़स टुड़स नेगेटिव एलेक्टरोड तो पॉझिटिव जब नेगेटिव इलेक्ट्रोड का रिजिकने ऐक deep point है उसका हम लोग ace बोल दी है अभी qrs complex जो बना है qrs complex जो बन गया है qrs complex इसको बलाता है qrs complex ये क्या denote करते है ये denote करते है ventricular depolarization वेंटरिकुलर डी-ποलाराईजेशन ठीक है ये डीनोट करते है औरिकुलर या अट्रियाल डी-ποलाराईजेशन qrs डीनोट करते है वेंट्रिकुलर डी-ποलाराईजेशन ये येजिडिके ब्लड को पांप कर रहा होता है फिर ओरीकलर ड्यास्ट्रोल भी तो बहुती माइल्ड औरिकलर री पोलर होता है जिसका स्ट्रेंथ बहुत ही कम होता है in compare to ventricular depolarization तो उसके लिए यहाँ पर auricular repolarization इधरी कहीं पर बनता होता है लेकिन उसका उतना strength नहीं होता है कि इस graph में कोई changes लाप है तो auricular repolarization किदा रहा है auricular के इसका हम लोग दोलते हैं स्टी सेग्मेंट क्यों हुआ अब जैसे बीसे पूरे ventricular वाल मैं अब depolarization complete हो गया तो पुरा विंट्रिकुलर वाल क्या होगा positive charge हो जाएगा पूरा वेंट्रिकुलर वाल क्या होगा फॉसितिब ली चार्ज है गया अब जय से वेंट्रिकुलर में हो जाएगा क्या होगा यह कुछ दिर के लिए स्टाटिक कॉंडिशन में आ जा यह वाद क्योंकि फिर से इसको करना पड़ाईजेशन und पोलराइजेशन के बाद फिर से नेक्स्ट डिपोलराइजेशन नेक्स्ट इंपल्स इसको इंप्रूब इसको एक्टिवेट कर सकता है तो डिपोलराइजेशन के बाद रिपोलराइजेशन होता है लेकिन डिपोलराइजेशन और रिपोलराइजेशन के बीच में एक छोटा अब ये T-Wave कैसे formation हुआ, T-Wave का मतलब होता है, T-Wave का मतलब होता है, Ventricular Repolarization, Ventricular Repolarization, जैसे Ventricular Repolarization स्टार्ट हो जाते है, तो इधर देखो, Negative Charge का Flow, Create होता है अब, Negative Charge का Flow, Create होगा, ये direction में, Negative Charge का Flow, Create होगा, इस तरह से, अब जब Negative Charge का Flow, Create होगा, इस तरह से, अब जब नेगेटिव Charge का Flow, Create होता है, तो ये दुनों डिरेक्शन से जब नेगेटिव Charge में हैंने के Repolarization start होता है, तो इसका जो Mean Vector बनेगा, इनकी जो Vector Formation होता है, Vector Formation होता है, तब अपर आप एरो क्रियेट करेगा यानिकी डिपोलरीजिशन उपर के तरफ यह हो रहा है ना डिपोलरीजिशन इदर देखो डिपोलरीजिशन के समय कार्डियक मसल में नेगेटिव चार्ज का फ्लो उपर के तरफ हो रहा है तो यह साइड यह साइड दोनों साइड में ड दोनों का एक नेट वेक्टर क्रियेट होगा जो की यह रेड एरो बना गया है इधर फ्लोव हो रहा है यह फ्लोव हो रहा है इसका डारेक्शन है ट्वर्स नेगेटिव इलेक्ट्रोड अजब नेगेटिव चार्ज नेगेटिव इलेक्ट्रोड के और भागेगा तब क्या हो कि रिपोलाराईजेशन वेंट्रीकुलर रिपोलाराईजेशन यहां इस बंद गया हम लोग का टी यूएब अब टी वेब के बाद कभी-कभी एक छोटा शा बहुत बहुत ही निगलीजिबल एच चोटा सा एक यूएब स्ऩफने को मिलता है अब यूएफ है क्या इवए वेंस रिफ पोलराइजेशन ओफ एफ यवारी मसल अब वेट्रिकल का जो वाल होता है। विंट्रिकल का वाल में कुछ प्लारी मसल्स का फंक्शन क्या होता है कि को पगर के रखना होता है 혁ख है इसके साथ ट्राइका स्पीड export जुरा हुआता है क्या जब रिलाक्स होते है चुरार करते है तो जुर लिक रिया ख़शने करने की कि just papillary muscle में भी repolarization होता है papillary muscle में भी repolarization होता है और यह repolarization papillary muscle denote करते है यह denote किया जार है by the wave view तो papillary muscle का भी repolarization का direction यह होगा papillary muscle का repolarization का direction यह होगा तो papillary muscle का repolarization का direction अगर यह वाला होगा तो इधर क्या होता है यह जो negative charge का flow यह दिखाएगा towards towards ये दोनों का mean जो होगा नेट charge of flow देखेगा towards negative electrode और वहाँ पे भी एक छोटा सा positive deflection create होता है तो ये होता है हो गया है हम लोग का ECG का explanation तो अब कभी-कभी क्या होता है कभी-कभी कभी ये normal ECG देखने को नहीं मिलता है कभी-कभी क्या होता है कभी-कभी ये ECG में इस तरह का elevated ST-segment जो है ये elevated देखने को मिलता है ठीक है तो ये elevated ST-segment कभ देखने को मिलेगा elevated ST-segment तवी देखने को मिलता है कि जब myocardial infraction होता है है यानि कि जब heart attack होता है तो heart attack के जो graph होता है उसमें हम लोगों को elevated ST-segment देखने को मिलता है ओके हैंनी कि inclined सेग्मेंट देखने को मिलता है और यहां पर तो को T सेग्मेंट जो हता है यह बहुत उपर दिखा रहा है